नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel PCMB digital Gurukul पर। तो बच्चों, आई होप आप सब स्वस्थ होंगे और वैक्सीनेशन भी जल्दी आने ही वाली है कोरोना की। तो लेकिन हम टेस्ट सारे दिए हैं हमने, तो उसी में से एक टेस्ट था NTESE Delhi stage 1, उसका रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर हो गया है और मैं आंसर की आप लोगों के साथ इसमें शेयर कर रहा हूँ, ऑफिशियल जो आई है। अपने अपने क्वेश्चन पेपर्स आपके पास होंगे, आप आंसर्स मैच कर लीजिएगा। आइए देखते हैं और फिर हमें ज़रूर बताइएगा आपका क्या स्कोर बन रहा है, so that we can let you know what are the chances of going ahead. चलिए देखते हैं। तो भाई दोस्तों, ये office of deputy secretary of education science and TV branch south east building से लाजपत नगर से नोटिस आया है। To all the heads of schools and government aided schools, answer key has been released जो 13 तारीख को हुआ था। तो देखिए अब इसमें उन्होंने लिखा है क्या, please find enclosed here answer key आप लिखें इसमें नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन की। Candidates may submit their representation regarding discrepancies in answer key if any within 7 days of issue of this circular. अगर आपको लग रहा है इस आंसर की में कोई गड़बड़ है तो आप 7 दिन के अंदर जो है अपनी आंसर की जो को चैलेंज कर सकते हैं। और आप कहाँ पर भेजेंगे, साइंस ब्रांच पर अपनी रिप्रेजेंटेशन भेज सकते हैं या इश्यूज जो है आपको उठाने हैं आंसर की को लेकर वो उठा सकते हैं, science branch at the rate Gmail dot com. अब आंसर की दोस्तों देखिए, ये आंसर की मैंने आपको बोला था मैं आपको दिखाऊंगा इसी में। तो क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 200 तक के क्वेश्चंस हैं। आई थिंक आपको ये 174 तक के इस स्लाइड में सारे क्वेश्चन के आंसर्स दिख गए होंगे। जैसे 1 का 2 है, 43 का 1 है, 86 का 3 है, 128 का 1 है, 169 का 1 है। और दोस्तों थोड़ा नीचे जाएंगे तो 174 से लेकर आपको आगे देखते हैं तो देखिए ये भी आपको यहाँ पे नज़र आ रहे होंगे। 16 का आंसर नज़र आ रहा होगा, 99 का, 182, 145, 66। आप पॉज करके स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों। और भाई ये इसी के साथ आपको सारे यहाँ पर आंसर्स ये दिख रहे हैं। इधर ये क्वेश्चन नंबर्स हैं और ये कौन सा ऑप्शन सही था वो बात यहाँ बताई गई है बच्चों। And this notice has been there, so this is the answer key जो एग्जाम दिल्ली में हुआ था। Have a good day friends, thank you so much for watching the video. Do subscribe our channel and support us.